Welcome to Chapter 3 Trigonometric Functions तो चलिए सबसे पहले syllabus को देखते है as per NCRT 3.1 है introduction जहापर हम ये जानेंगे कि Trigonometry शब्त का मतलब क्या है और ये Trigonometry हमने कहाँ पर Real Life में इस्तमाल किया है देखो indirectly आपने इस्तमाल किया है पर मैं Maths के माध्यम से बताऊंगा कि Actually आपने कहाँ पर किया फिर 3.2 पर जाएंगे जो है Angles Angles का मतलब क्या है कैसे मेजर करते है उसके Applications और फिर उस पर धेरो सम्स करेंगे Important Topic है फिर आगे बढ़ेंगे Trigonometric Functions 3.3, 3.4 उसी का Advancement है Trigonometric Function of Sum and Difference of Two Angles तो इसके Formulas है लंबे चोड़े, बड़ी लिस्ट आपको Formula याद रखनी पड़ेगी और ये एक Core है For the Future जिसने Trigonometry सही से नहीं पढ़ा उसका Integration, Differentiation, Week उसका जो भी आप Chapter उठा लो सारगा सारा Week हो जाएगा ठीक है तो इसलिए इस Chapter को बहुत ही अच्छे से पढ़ना है तो चलिए, स्टार्ट करते है आज की Class with the very first topic 3.1 introduction Trigonometry, ये जो शब्द है ये Greek words से जुड़ करके बना है Greek में Trigon का मतलब होता है Triangle, Metron का मतलब होता है Measure, ये Metron, वो मोदी जी वालो Metron नहीं है, ठीक है Metron is a Greek word, जो कहा जाता है Measure, in English अब अगर आप इसको connect करो, Measure Triangle तो basically, measuring the side of triangle is known as Trigonometry Easy, अब real life example भी देख लेते हैं अब ये भाई साब को यहाँ पर building paint करनी है जब building paint करनी है, अब उपर वाला हिस्सा paint करना है, तो सीड़ी को किस angle में रखना पड़ेगा वो जो किस angle में रखना है वो basically Trigonometry का ही इस्तेमाल कर रहा है ठीक है, building, जमीन, 90 degree to each other अब ये जो ladder है, किस angle में रखना है, ये जो match वो लगा रहा है, वो indirectly Trigonometry ही यूज़ कर रहा है, ठीक है अगर इस प्रकार से लगाए, तो उपर वाला हिस्सा होगा, तोड़ा और उसको खिसका दे नीचे, तो middle वाले हिस्से पर वो paint कर सकता है, so on and so forth, similarly जब आपने अब गसर गुंडी हिंदी में कहते है, अगर आपने ये game खेला है, बचपन में, तो फिर आपको पता होगा कि ये है ना 90 degree वाला नहीं होता है, हाँ, अगर आप water kingdom जाते हो, तो फिर आपको 90 degree मिलता है, for fun, but garden में 90 degree वाला नहीं मिलता है, garden में इस एक 45 degree के angle पर रखा जाता है, ताकि कोई बच्चा अगर उपर से नीचे जाए, तो उपर से नीचे यूस होता है, similarly अगर आपको हो जाए, भफट है ताकि वाला नहीं हो एक झाला आपको कि एंभर उपको ओंण पर आपको कि वाला खब आपको कि जाए कि भब